अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to FoodwithNimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। इस Ramazan में सबके फेवरेट आज मैं आप सबके साथ Spring Rolls की recipe share करने वाली हूँ और इन रोल्स को आप लोग फ्रीज़ भी करके रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं।
recipe को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे आप लोग न्यू हैं या पहली वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी न्यू न्यू recipes आप लोगों को मिलती रहें। करना है आप लोगों को मेरी recipes ढूंढनी नहीं पड़ेंगी बल्कि आप लोगों के सामने आ जाएंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब अपनी recipe को स्टार्ट करते हैं।
बहुत ही मज़ेदार Spring Rolls की recipe को स्टार्ट करते हैं। एक फ्राई पैन में थ्री टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे और फिर इसके बाद थ्री टेबल स्पून ही प्याज ऐड करेंगे। और मैंने यहाँ पे वो जो हरा प्याज होता है वो ऐड किया है, आप लोग चाहें तो कोई भी सिंपल प्याज ले सकते हैं। हम लोग इसको तकरीबन एक मिनट के लिए सौते करेंगे कि इसका जो प्याज का कच्चापन है वो दूर हो जाए और ये सिर्फ ना पिंक पिंक सा कलर का हो जाए। इसको हम लोगों ने ब्राउन नहीं करना है। और जैसे ही सौते होगा तो फिर हम लोग इसके अंदर वेजिटेबल्स को ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन एक ना बंद गोभी ली थी और उसको बारीक बारीक सा कट कर लिया है। ये तकरीबन वन एंड हाफ कप के करीब बंद गोभी है और इसमें आप लोग अपने हिसाब से और अपनी मर्ज़ी की वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं। फिर मैंने हाफ़ कप ही शिमला मिर्च को बारीक बारीक सा कट करके ऐड कर दिया है। शिमला मिर्च की क्वांटिटी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इन दोनों चीज़ों को हम लोगों ने अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप लोग इसमें चाहें तो गाजर भी ऐड कर सकते हैं बारीक बारीक से कट करके, या कोई और वेजिटेबल आप लोगों को पसंद हो तो वो भी आप लोग इसमें ऐड कर सकते हैं। सब्जियों को हमने तकरीबन दो मिनट के लिए कुक करना है। इसके अंदर हम लोगों ने ना पानी इसका सारा जितना भी होता है ना वो रिड्यूस कर देना है। जब आप लोग इसको फ्राई कर रहे होंगे तो ना सब्जियां अपना पानी छोड़ेंगी और इस पानी को हम लोगों ने अच्छे से सुखा लेना है। अगर आप लोग पानी नहीं सुखाते हैं तो हम जब भी रोल्स वगैरह भरेंगे और जब हम उनको फ्राई करेंगे तो वो थोड़ी देर तो क्रिस्पी रहेंगे, फिर बाद में वो ना वो सॉगी हो जाएंगे। तो आप लोगों ने इसलिए सब्जियों का सारा पानी सुखा लेना है अगर आप लोगों ने इसको फ्रीज़ करके रखना है तो। अच्छे से हमारी वेजिटेबल्स फ्राई हो चुकी हैं और जितना भी एक्सेस वाटर वगैरह है वो भी सारा सूख चुका है। तो फिर हम लोग इसके अंदर हाफ़ कप के करीब चिकन ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे चिकन लिया है और उसको बॉयल कर लिया था और फिर इसके बाद इसके रेशे कर लिए हैं। चिकन की क्वांटिटी को आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर बहुत ही कम से स्पाइसेस ऐड करेंगे, जिसमें काली मिर्च का पाउडर लिया है हाफ़ टेबल स्पून, चाट मसाला पाउडर भी हाफ़ टेबल स्पून और नमक भी हाफ़ टेबल स्पून। और अपने हिसाब से ना आप लोग ना इसका जायका कम ज़्यादा भी कर सकते हैं जितना आप लोगों को स्पाइसेस पसंद हो। अब इन तमाम चीज़ों को हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि सब्जियों के अंदर तमाम स्पाइसेस का फ्लेवर आ जाए। तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हॉट सॉस या फिर कोई भी चिली सॉस ऐड कर देंगे वन एंड हाफ टी स्पून के करीब। और इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं आप लोग जितना आपको इसका फ्लेवर पसंद हो। और फिर मैं इसके बाद वन टीस्पून ही सोया सॉस ऐड कर दूँगी।
और अच्छे से इसको भी हम लोग मिक्स कर लेंगे, तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँ। जब अच्छे से तमाम चीज़ें मिक्स हो जाएंगी तो फिर हम लोग इसके अंदर अंडे ऐड करेंगे और ये बॉयल एग्स हैं। मैंने यहाँ पे दो अदद अंडों को बॉयल कर लिया था और उसके बाद इनको रफली कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा अंडे के आप लोगों ने छोटे पीस भी नहीं करने और बहुत मोटा अंडा भी नहीं रखना है। बस आपने ना छोटे छोटे से इसके पीस कट करके इसमें ऐड कर देने हैं। और मैंने यहाँ पे दो अदद अंडे लिए थे, आप लोग अंडे ना इसमें तीन से चार अदद भी ऐड कर सकते हैं। अंडे ऐड करने से इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी हो जाता है, ज़रूर एक दफ़ा आप लोग भी ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर हमारी जो Filling है बहुत ही टेस्टी सी रेडी हो चुकी है। अब हम लोग इसको काउंटर पे एक बाउल में निकाल के ठंडा कर लेते हैं। और यहाँ पे हमारा जो ना Filling का मसाला है ना वो सारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हम लोग इसके रोल्स बनाते हैं। गरम गरम में हम लोग ना रोल्स नहीं बनाएंगे, पहले इसको अच्छे से हम लोग ठंडा कर लेंगे मसाले को। रोल्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मांडा पट्टी ली है और इजीली आपको मार्केट्स में मिल जाएंगी और ये स्क्वायर वाली ली है रोल जिससे हम लोग इजीली बना सकें। अब मैंने हस्ब ज़रूरत ना बैटर इसका जो Filling है ना वो इसमें ऐड कर दी है, जितनी आप लोगों को इसके अंदर रखनी हो रोल्स में। इसको इस तरीके से हम लोग थोड़ा सा फैला लेंगे और प्रेस करते हुए थोड़ा सा दबा कर हम लोगों ने ना इसकी शेप देनी है। और रोल की साइड्स को भी इस तरीके से आप लोगों ने पैक करना है कि जब हम लोग ना इसको फ्राई करें तो ऑयल इसके अंदर ना जाए। अच्छे से आप लोगों ने दबा दबा के इसको रोल करना है। और बाकी बचे हुए ना जो साइड है उसके ऊपर हम लोग एक ग्लू लगा रहे हैं, जैसे कि लई। मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून मैदा लिया था और उसमें थोड़ा सा ना पानी ऐड करके उसकी एक लई बना ली है। और इस तरीके से ना मैं अच्छे से इसको स्प्रेड कर रही हूँ। और आपने ना ये अच्छे से ही लगानी है क्योंकि हमारे समोसे वरना ऑयल में जाकर ना कहीं खुल ना जाए, तो इसलिए अच्छे से हम लोग उसको पैक कर लेंगे दबा दबा के। ये हमारा रोल इस तरीके से रेडी हो जाएगा। ये आप लोग देख सकते हैं हमारा रोल बहुत ही आसानी से रेडी हो चुका है। इस तरीके से मैं सारे रोल रेडी कर रही हूँ और ये हमारे सारे रोल भी बन चुके हैं। अब ये हमारे रोल्स रेडी हो चुके हैं। अब आप लोग चाहें तो इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट बॉक्स या बैग में डाल के। आप लोगों ने बस इनको डाल के फ्रीज़ कर लेना है और तकरीबन आप लोग एक महीने के लिए इजीली यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना लीजिए और एक महीने के में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब बहुत ही मज़ेदार से हमारे रोल तो रेडी हो चुके हैं, तो क्यों ना अब इनको फ्राई कर लिया जाए। तो मैंने एक फ्राई पैन के अंदर हस्ब ज़रूरत ऑयल ऐड किया है और इसको हल्का सा गर्म कर लिया है। बहुत तेज़ गर्म ऑयल ऐड नहीं करेंगे। अगर हम लोगों ने ना बहुत तेज़ गर्म ऑयल के अंदर ना रोल ऐड कर दिए तो ये जल्दी से ऊपर वाली जो लेयर है इनकी वो पक जाएगी और ना ये जल भी सकते हैं। तो आप लोगों ने इसकी फ्लेम थोड़ी ही रखनी है और जब ये एक तरफ से सेट हो जाएंगे तो ही हम लोग इनकी साइड चेंज करेंगे। अगर ऑयल में डालते साथ ही आप लोगों ने इनके साथ छेड़छाड़ करी तो फिर ऑयल जो है ना वो सारा रोल के अंदर चला जाएगा और जब कोई इसको खाएगा तो फिर ऑयल की नदियाँ बह रही होंगी। तो आपने ऐसा नहीं करना है। जब ये एक तरफ से हो जाए सेट तो आप लोगों ने इसकी दूसरी साइड चेंज कर देनी है और जब दोनों तरफ अच्छा सा कलर आ जाएगा तो हम लोग इनको डिश आउट कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी से हमारे Spring Rolls Ready हो चुके हैं। तो अब मैं आप लोगों को ना एक कट करके भी दिखा रही हूँ और इस टाइम मैंने ना इनको टेस्ट नहीं किया था क्योंकि मेरा इस टाइम रोज़ा था, तो मैंने इनको Aftar में टेस्ट किया तो इतने टेस्टी लग रहे थे। आप लोग मुझे ये बताइएगा कि आप लोगों को रोल्स कितने पसंद हैं और अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी तो जल्दी से कर लीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।
मज़ेदार recipes देखनी है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो मिलते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।